अगर कल आप मर जाते हैं तो आपके साथ आपके ड्रीम्स, आपकी इंस्पिरेशन, आपकी पोटेंशल, आपने लाइफ में अपने बारे में जो जो सोचा है वो सब कुछ कतम हो जाएगा जब भी लाइफ में हमारे साथ कुछ नेगेटेव होता है तो हम क्या सोचते हैं कि भाई पूरी दुनिया मारे ले नेगेटेव है अगर मुझे एक लड़की ने धोका दिया तो मैं काऊँगा कि अगली लड़की अगर मेरे लाइफ के अंदर आएगी वो भी मुझे दोका द जाओंगा मैं अपने दिमाग को बॉटर लेक करना जिसके चकर में आगे नहीं बढ़पाऊंगा यहाँ लड़की की बात नहीं कर रहा है यहाँ पर सारे फेलियर की बात कर रहे हैं अगर हम लाइफ के निर कोई भी चीज करते है उसके अंदर हमको फेलिर मिलता है फिर फे लेता हूं तो भाई मैं साइकिल चला पाऊंगा अगर आप बिजनस करना चाहरे हो तो भी आपके साथ यही सेम थिंकिंग चलती है पर हम अपने आपको एक कंफर्ट जोन के अंदर रख लेते हैं कि नहीं भाई मैंने लास्ट साइं बिजनस किया था उसके मैं फेल हुआ थ अब मैं बिजनस नहीं कर सकता भगवान ने मुझे बिजनस वाला नहीं बना है अब भगवान ने भाई सबको सेम बना है कोई ये नहीं है कि भगवान ने ठपा लागा कर रखा था कि भाई ये बंदा जॉब करेगा ये बंदा बिजनस करेगा ये हमारा खुद का कंफर्ट zone के अंदर है जो उनको पता है सिर्फ वहीं काम करते है इदर उदर की कोई भी चीज नहीं गाए तो क्या comfort zone में रहना सही है क्या हमको हमेशा negative सोचना जुरूरी है अगर हमको life में कोई भी failure दिया है क्या हम उसी के बारे में सोच के सोच के बाई मैं फुद्द हूँ मैं जिन्दगी में कुछ नहीं कर सकता भाई आप great हो आपने जो भी life के अंदर सोचा आपको वो मिलेगा बस आपको उसके लिए आप लाइफ के अंदर जो भी चीज करना चाते हो आप वो अचीव कर सकते हो अगर आप नहीं कर सकते तो और कोई नहीं कर सकता यह सीधी सी बात है तो चलिए आसम अपना comfort zone छोड़ते हैं और मेरे साथ बोली yes I can yes I can अगर मैं नहीं कर सकता तो और कोई नहीं कर सकता मतलब म रहत करके ही दिखाऊंगा अगर मगर बगर कुछ नहीं होगा जो मुझे लाइफ में चाहिए मैं वो छील नहीं होगा तो ठीक है दोस्तों, all the best अपने comfort zone से भार आजाओ और जिम्दिगी अपनी बदल दो